अभिश्यक आपने बिग बॉस जैसे प्लाटफॉर्म को क्यों चूज किया ईश्या और आपका उफिशल बताने के लिए क्योंकि कई बार आपने उस चीज को डिनाय किया बॉस पने तूरंढ का कि हम हम लोग रेलेशन में थे और काफी सारी चीजे खुबी फिर समर्थ आए उसके बात काफी सारी चीजे हुए तो यी प्लाटफॉर्म क्यों चूज किया आपने सर मैंने चूज नहीं किया, जब मैंने साइन किया था मुझे नहीं पता था इशा आ रही है, बट जाने से पहले पता था कि इशा भी आ रहे, मैंने का ओ शेट अब क्या होगा, तो इन्होंने जब इंटर्व्यू लिया था, तो इंटर्व्यू से पहले इनको मेरे बारे में पता था कि मैं relationship में हूँ तो इन्होंने पहला question उससे ही पूचा था कि break up क्यूं हुआ तो मैं deny ही नहीं कर सकता था क्योंकि colors की team को पता था कि मैं और इशा relationship में थे उडारियां के time पर तो अब जब पता ही चल गया था उस time तक मैंने interviews दे दिये थे या interviews चल रहे थे और मैं बताना नहीं चाहता था मुझे लगता था कि इशा में भी अंदर उस चीज को accept ना करें ना बताये तो मैं क्यूं बताऊं मैं बेवकूफ बन जाओंगा ऐसा पर अंदर जाके उसने खुद बता दिया और पहले दिन ही वो चीजे बाहर आगी तो फिर मैं कैसे deny करता हूब बिल्सली मुझे भी बताना था बट हमेशा य जो भी हुआ अच्छा हुआ जैसा भी हुआ क्या आपको as a person कि मुझे as a viewer उनका लगा कि जब समर्थ आये चिंटू जब आने से पहले friendship हुई थोड़ी बहुत friendship हुई थोड़ी बहुत नोग जोक हुई बट उनके आने के बात सिर्फ नोग जोक हो रही थी ऐसा कुछ आपक आते थे बाते करते थे गुमते थे गेम में थे समर्थ आने के आख अब जो मैं उसका एक्षव तो मेरे साथ क्यों बात करेगी समर्थ के साथ बात करेगी तो वो थोड़ा एक distance हो गया था बट और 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 तीनों की भी एक ताइम पर दोस्ती हो गई थी अच्छी खाश